नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ आपका दोस्त अंकित और अपने इस चैनल पे आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूँ। आज बात करने वाले हैं toned paper के ऊपर कैसे एक realistic रिजल्ट्स लाए जाते हैं और एक डिफरेंट अप्रोच, मतलब जनरली जो हम करते हैं उससे अलग। तो अभी भी टोन पेपर है, इस पर आउटलाइंस ऑलरेडी ड्रॉन है। मैं कुछ लाइंस को फिक्स कर रहा हूँ, जैसे कि आइज़ हो गया, आईब्रोज़ हो गया, और इसको Graphite pencil से ही फिक्स कर रहा हूँ, कुछ डार्क कर रहा हूँ लेयर्स को। फिर फर्दर मैं इसमें यूज़ करने वाला हूँ एक Charcoal pencil को, जो कि बहुत एक्सट्रीम डार्क एरिया जो आई के अंदर नज़र आ रहा है या आई के सराउंडिंग में नज़र आ रहा है, आई लैशेज़ में, आईब्रोज़ में, वहाँ पे हम इस Charcoal, डार्क Charcoal pencil को यूज़ करेंगे। आप कैमलिन ब्रांड की soft charcoal pencil भी यूज़ कर सकते हो। मैं वैसे यहाँ पे जनरल्स ब्रांड की यूज़ कर रहा हूँ एच बी Charcoal pencil को। तो जो बिल्कुल जो डार्केस्ट एरिया है केवल उसी को हम इस पेंसिल से आइडेंटिफाई कर रहे हैं। अब जैसे पेपर है, ये एक टोन पेपर है और टेक्सचर्ड भी है, ये टोन्ड भी है, टेक्सचर्ड भी है, मतलब डबल चैलेंज है हमारे लिए। तो हाँ, उस पर कैसे रिजल्ट्स निकाले जाएँगे वो देखते हैं। अब फर्दर मैं उसके बाद जब Charcoal मैंने यूज़ कर लिया डार्क एरिया में, फिर मैं ग्रेफाइट पे आ गया हूँ और Graphite pencil से अब मिड टोन्स के जो एरियाज़ हैं उसको मैं यूटिलाइज़ कर रहा हूँ यूजिंग the Graphite pencil. तो Graphite pencil Charcoal पे ईजिली ऑप्ट हो जाती है, जैसे कि मैंने बताया आपको। फिर उसके बाद फर्दर ये कर लेने के बाद हमारा काम आता है ब्लेंड करने का, और उसके लिए मैं ब्रश को यूज़ कर रहा हूँ और इस तरह से ब्रश से दोनों ग्रेफाइट और Charcoal को एक साथ ब्लेंड कर रहा हूँ। ये पेपर बहुत टेक्सचर्ड है तो ऑब्वियसली बहुत सॉफ्टली चीज़ें ब्लेंड हो रही हैं जैसे आप देख रहे हो, और थोड़ी ओवर भी हो जा रही है, मतलब ज़्यादा भी हो रही हैं। फिर ये हो जाने के बाद हम यूज़ करते हैं पेंसिल इरेज़र या Kneadable eraser को कि हम उसको और फिनिश कर पाएँ। तो अभी देखो ये इस लेवल पे फिनिश हुआ है, जो कि जैसे अभी इसको यहीं छोड़ते हैं और उसके बाद अब यूज़ कर रहे हैं नॉर्मल Graphite pencil को, और जो बिल्कुल लाइटर टोन्स हैं फेस की उसको हम यहाँ पे यूज़ इम्प्लीमेंट कर रहे हैं और फिर थोड़ा सा ब्लेंड कर दे रहे हैं। क्योंकि ये बहुत टेक्सचर्ड पेपर है तो बहुत ज़्यादा आपको blending की कोशिश नहीं करनी पड़ेगी, ईजी blending पे भी काम हो जाएगा। नॉर्मल मैं फिंगर ही यूज़ कर रहा हूँ और तब भी ये अच्छे से ब्लेंड हो जा रहा है। तो और कोशिश कीजिएगा लाइटर ग्रेड की पेंसिल यूज़ करें, क्योंकि ये जो पोर्ट्रेट है ये काफ़ी लाइटर ग्रेड पे बना हुआ, मतलब इस पर लाइट्स बहुत ज़्यादा पड़ रही हैं, तो उतनी ज़्यादा डार्क ग्रे टोन्स की हमें ज़रूरत है नहीं। फिर सर फिर हम सडनली <laughs> not certainly suddenly हम दूसरी आई पे भी आ गए हैं और दूसरी आई को भी इसी तरह फिनिश करना हमने शुरू कर दिया है। यहाँ पे एक बात और बताता हूँ आपको, अगर आपको बहुत गहराई से art सीखनी है तो मेरी skillshare और यूडीमी क्लासेस को ज्वाइन करो। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक है, ज़रूर ट्राई करके देखो, आपको बहुत फ़ायदा होगा क्योंकि वहाँ बहुत सारा स्टूडेंट्स हैं। अब तो उसमें रिव्यू वाला चीज़ें भी शुरू हो गई हैं कि हम आर्ट वर्क को रिव्यू करते हैं जो भी प्रोजेक्ट्स हैं वहाँ पे, तो आप उसको ज़रूर ट्राई कर सकते, देख सकते हो। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, एक बार ज़रूर ट्राई करके देखना। और फिर फर्दर अब इसको मैं और ज़्यादा डार्क करते हुए चल रहा हूँ। दूसरी आई को भी मैंने वही प्रोसेस, सेम प्रोसेस जो मैंने पहली वाली आई में किया था वही प्रोसेस मैं यूज़ कर रहा हूँ। और जहाँ थोड़ा कम ज़्यादा हो रहा है वहाँ Kneadable eraser और मोनो इरेज़र की मदद लेके थोड़ा सा कम और ज़्यादा करने की कोशिश की जा रही है डार्क टोन्स को।
तो इनिशियली जब हम इस टाइप के पेपर को यूज़ करते हैं तो ज़रूरी होता है, कई बार ऐसा भी होता है कि फ़ीचर्स पूरे अच्छे से मैच नहीं होते। वो इसलिए होता है क्योंकि पेपर बहुत ज़्यादा अपना कमांड करता है आपके ऊपर, आपके ड्राइंग के ऊपर, क्योंकि ये टेक्सचर्ड पेपर है। एक नॉर्मल स्मूथ पेपर होता है या नॉर्मल Graphite पेपर भी होता, कार्ट्रिज पेपर होता, तो इतनी ज़्यादा चेंजेस नहीं होते हैं। लेकिन जहाँ टेक्सचर की बात आती है वहाँ होता है ऑब्वियसली। अब यहाँ देखो नोज़ में भी मैंने वही काम किया, मैंने थोड़ा सा ग्रेफाइट यूज़ किया, थोड़ा सा Charcoal यूज़ किया डार्केस्ट एरिया में, उसके बाद अब ब्रश को यूज़ करके उसको ब्लेंड कर रहा हूँ, बहुत जेंटली ब्लेंड कर रहा हूँ। थोड़ा जूम करके दिखाता हूँ आपको। तो यहाँ पे देखिए मैं किस तरह से प्रोसेस कर रहा हूँ। जो वाइट पोर्शन है उसको मैंने अभी छोड़ रखा है, बाकी सब जगहों पे मैं हल्के हाथ से ब्लेंड करने की कोशिश कर रहा हूँ। जो टेक्सचर है पेपर के वो भी आपको नज़र आ रहे होंगे। और फर्दर इसी तरीके से अब लिप्स पे भी काम करना है हमें। तो मतलब प्रोसेस है, एक एक एरिया, स्पेसिफिक एरिया को आप पकड़ते हुए चलो और हर एरिया पे वही प्रोसेस को यूज़ करो, तो आप देखोगे कि आप सिमिलर रिजल्ट्स लेके आ सकते हो। जैसे अभी यहाँ पे कर रहा हूँ, मैंने लिप्स पे काम किया और थोड़ा उसको डार्क करके अभी ग्रेफाइट ही यूज़ किया है मोस्टली उस जगहों पे। जो एजेस हैं लिप्स की, खाली वहाँ पे Charcoal को यूज़ किया गया है, बाकी दोनों जगहों पे ग्रेफाइट को ही अपर लिप और लोअर लिप में काम करके उसको छोड़ दिया है एज it is. अब हम आ जाते हैं हेयर के ऊपर। तो हेयर में क्या करना है, हमें फिर से वही Charcoal pencil यूज़ करनी है क्योंकि बहुत डार्क एरिया है और साइड से को यूज़ कीजिएगा पेंसिल की, टिप को ना यूज़ करके, और साइड को यूज़ करते हुए इस तरह से हम इसको डार्क करते हुए चल रहे हैं। और डार्क जब हम कर रहे हैं इसको तो आप देख रहे हो कि फ़्लो जो है पेपर का वो मेंटेन रखने की कोशिश की है। अब यहाँ पे देखो विलो Charcoal भी यूज़ कर रहा हूँ मैं, तो क्योंकि लार्जर एरिया है तो आप विलो Charcoal या कंप्रेस Charcoal या फिर आप नॉर्मल Charcoal pencil को भी यूज़ कर सकते हो डार्कर एरिया को कैप्चर करने के लिए। कोई लोग ये भी पूछ सकते हैं कि ग्रेफाइट वाले चंक क्यों नहीं यूज़ की हमने, ग्रेफाइट वाले ब्लॉक्स, तो वो इसलिए क्योंकि वो इतने डार्क होते नहीं हैं। और यहाँ पे जब हम Charcoal को साथ में यूज़ कर रहे हैं तो हम Charcoal को फ्रीली यूज़ कर सकते हैं फॉर द हेयर पार्ट. हाँ, ये बात ज़रूर है कि जब आप इस टाइप के टेक्सचर पेपर पे काम करते हो तो ज़रूरी नहीं है कि एक बार में ही सारे रिजल्ट्स आ जाएँ। इस पर लेयर बाय लेयर काम करना होता है क्योंकि इसके जो खड्डे होते हैं इस पेपर के ऊपर, जो अंडुलेशंस होती हैं वो पूरी फिल होनी चाहिए, तब आप उस पर अपनी तरह से काम कर सकते हो। तो मैं वही कर रहा हूँ, मैंने सेकेंड लेयर ऑप्ट करने की कोशिश की है। अब यहाँ पे मैं एक दूसरी Charcoal को यूज़ किया और इस तरह से पूरे उसको डार्क कर दिया है। फिर अब मैं इरेज़र लेके आया हूँ। अब देखो मैं हाईलाइट क्रिएट कर रहा हूँ किस तरीके से, और सभी जगहों पे सारे एरियाज़ में, छोटे-छोटे एरियाज़ में हेयर की लाइन को क्रिएट करने के लिए पेंसिल इरेज़र, Kneadable eraser को भी यूज़ कर रहे हैं। और इस तरीके से देखो हम इसको फिनिश कर रहे हैं। फिर लास्ट में जब सारा कुछ काम हो जाता है उसके बाद इस टाइप की एक पेंसिल भी आप यूज़ कर सकते हो, which is known as Prismacolor या Faber Castell पॉलीक्रोमोस की ये पेंसिल है जो कि ईज़िली ग्रेफाइट या Charcoal के ऊपर चढ़ जाती है, तो उसको हम यहाँ पे कर सकते हैं और डिटेल्स निकाल सकते हैं। अब देखो मैच भी मैंने फीचर्स काफ़ी करा दिए हैं और फिनिशिंग के लिए फिर इस तरह से मोनो ज़ीरो इरेजर को लेकर के कुछ एरिया को फिनिश कर रहे हैं। अब ये सबसे लास्ट एरिया आता है जो आता है white charcoal को हम कहाँ यूज़ करते हैं, क्योंकि ये ऑप्शन हमारे पास हमेशा रहता है इसमें कि आप white charcoal को भी यूज़ कर सकते हो ऑन दी नोज़ टिप्स, जैसे मैं यहाँ पे कर रहा हूँ। और देखो कितनी अच्छी तरीके से वो थ्री डायमेंशनल में कन्वर्ट हो गया। एक हल्की सी पॉइंट क्रिएट करने के बाद, वाइट पॉइंट क्रिएट करने के बाद, तो वो बहुत ही ब्यूटीफाई कर देता है पोर्ट्रेट को। फिर फर्दर लिप्स के अपर पोर्शन में भी हम उसी तरह से कर रहे हैं और लिप्स के ऊपर भी हम उस तरह से वाइट लाइंस को ऑप्ट कर सकते हैं। तो देखो जैसे बहुत सारे लोग वाइट जली चाकू जेल पेन को यूज़ करते हैं, उसकी जगह पे आप ये भी कर सकते हो और बहुत ही शानदार रिजल्ट आते हैं। Similar to the eye, inside the eyes, eyes में भी इसी तरीके से आप बहुत सारे एरिया को ले सकते हो। और देखोगे जब आप रिज़ल्ट इसको जब यूज़ कर रहे होगे तो उसके बाद एक बहुत ही अच्छा वर्क नज़र आने लगेगा, बहुत ही एक अलग तरीके का इफ़ेक्ट नज़र आने लगेगा। बहुत ही कम जगहों पे, एक दो मुश्किल से एरिया पे मैंने इसको यूज़ किया होगा, बाकी कहीं भी हमने इसको यूज़ नहीं किया है। कुछ लोग ओवर डूइंग कर देते हैं यूजिंग white charcoal, उससे बचना चाहिए, फिर वो ग्रे में कन्वर्ट हो जाता है, वाइट भी नहीं रह जाता। तो इस तरह से देखो जहाँ पे आपने कोई भी नहीं यूज़ किया है वहीं पे आप केवल Charcoal को यूज़ करो, white charcoal को, तो आपको अच्छे और बेहतर रिजल्ट्स मिलेंगे। और यहाँ पे आप देख सकते हो कि हमें काफ़ी सेटिस्फैक्ट्री रिजल्ट्स मिल गए हैं। इस रिज़ल्ट में मैं ये बोलूँगा कि हमने काफ़ी अच्छे से उसको अचीव करने की कोशिश की है यूजिंग दी, और हमने इस पेपर को बहुत अच्छे से यूज़ किया। ये एक सबसे इंपॉर्टेंट बात होती है, जब भी आप कोई पोर्ट्रेट ड्रॉ करते हो तो उस पेपर का यूटिलाइजेशन प्रॉपर होना चाहिए। आई होप कि आज का ये tutorial आपको पसंद आया होगा। इसके रिगार्डिंग कोई क्वेरी हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। और कुछ कुछ डिटेल्स हैं जो आप माइन्यूट डिटेल्स हैं जिनको आप आखिरी तक आप अचीव करने की कोशिश कर सकते हो। art सीखते रहो, art करते रहो, एक्सपेरिमेंट करते रहो, बहुत सारे इस टाइप का कुछ ड्रॉ करो, आप कोशिश करो और फिर मुझे टैग कर सकते हो इंस्टाग्राम पे, मैं अवेलेबल रहता हूँ इंस्टाग्राम पे आप लोगों के रिव्यू करने के लिए। और मैं अपनी स्टोरीज़ में भी उसको डाल करके शाउट आउट भी दे सकता हूँ। अगर कुछ अच्छा इस टाइप का आर्ट वर्क आप करते हो तो प्लीज़ ज़रूर मुझे बताना। Thank you so much friends, फ़िलहाल इतना ही। और शॉर्ट्स वाले वीडियोस भी आते ही रहते हैं, हर वो तो डेली कोशिश करता हूँ डालने की, तो उनको भी ज़रूर देखना, एंजॉय करो। Thank you so much, please subscribe to channel. अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक ज़रूर करना। बाय।